नमस्कार दोस्तों, जय हिंद और स्वागत है मेरे इस नए वीडियो में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं डॉग के एग्रेशन के बारे में और डॉग की अटैक ट्रेनिंग के बारे में। तो दोस्तों, बहुत सारे लोगों की यही प्रॉब्लम है कि उनका डॉग जो है दिन ब दिन एग्रेसिव होते जा रहा है, वो आउट ऑफ कंट्रोल हो रहा है, तो उसको कैसे फैमिलियर करे, उसको कैसे अटैक की ट्रेनिंग सिखाए। तो दोस्तों, ये सब कुछ आज हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो दोस्तों, वीडियो शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखना, क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही फ़ायदेमंद वीडियो होने वाला है। तो चलो दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट के वीडियो को शुरुआत करते हैं। तो दोस्तों, पहले हम देखेंगे कि डॉग्स का एग्रेशन कैसे बढ़ता है और फिर उसका सोल्यूशन और उसके बाद अटैक की ट्रेनिंग के बारे में कुछ टिप्स। तो दोस्तों, चलो हम देखते हैं कि डॉग का एग्रेशन कैसे बढ़ता है। तो दोस्तों, कुछ ऐसे ब्रीड्स होते हैं कि जैसे कि Doberman, Rottweiler, German shepherd, pitbull, ऐसे कुछ ब्रीड्स हैं जो बहुत ही लॉयल होते हैं, बहुत ही वफादार होते हैं और उसके साथ साथ एनर्जेटिक होते हैं और इनमें एग्रेशन भी होता है। लेकिन वो एग्रेशन कब होता है? जब उनको अच्छे से सोशलाइज, फ्रेंडली नहीं रखा जाता। तो दोस्तों, ये आज हम इस वीडियो में देखेंगे। अगर आप अपने डॉग को या पपी को हमेशा केज में रख रहे हैं या बांध कर रख रहे हैं तो उसकी एग्रेशन लेवल जो है बढ़, बढ़ सकती है। तो इसके कारण आपका डॉग एग्रेसिव भी हो सकता है। अगर आप उसको एक ही जगह पर बांध कर रख रहे हो या केज में रख रहे हो, आप उसको अकेला नहीं छोड़ रहे हो या आप उसको खेलने को नहीं ले जा रहे हो, एक्सरसाइज नहीं कर रहे हो, उसके साथ ट्रेनिंग नहीं कर रहे हो, तो डॉग की एग्रेशन दिन ब दिन बढ़ते ही जाएगी। दूसरी चीज़ जो डॉग के एग्रेशन को बढ़ाता है वो है उसको आप सोशलाइज नहीं रखते, फैमिली मेम्बर्स के साथ अच्छे से नहीं मिला देते और उसको फ्रेंडली नहीं रखते। इसी से डॉग का एग्रेशन भी बढ़ सकता है। अगर वो पप्पी है और उसको आप अच्छे से सोशलाइज नहीं रख रहे हो, आपके फैमिली मेम्बर्स के साथ, दोस्तों के साथ अच्छे से नहीं मिलाओगे तो उनके साथ वो एग्रेशन शो करेगा और उन पर अटैक भी करेगा। इसीलिए डॉग्स को, पपीज़ को जब वो छोटे होते हैं तभी से उनको अच्छे से सोशलाइज और फ्रेंडली रखना चाहिए। अगली चीज़ होती है एग्रेशन की। अगर आप अपने सोसाइटी में या एनवायरनमेंट में डॉग्स को जो है अदर एनिमल्स के साथ अच्छे से बिहेव करने को नहीं सिखाते हो, इसके साथ साथ अगर आप उनको अच्छे से उनके साथ रहना नहीं सिखाओगे तो वो उन पर भी एग्रेशन क्रिएट कर सकता है। जैसे कि आपने बहुत सारे वीडियोस देखे होंगे कि डॉग जो है बुल्स पर, काऊ पर या अदर एनिमल जैसे कि डोंकी, हॉर्सेस पर भी अटैक करते हैं। ये आपको उसको बचपन से लेके सिखाना पड़ता है कि उनके साथ अच्छे से आपको बिहेव करना है। तो अगर आपको डॉग के एग्रेशन जो है कंट्रोल में रखना है तो आपको यही बातें ध्यान में रखनी है, जैसे कि उसको अच्छे से सोशलाइज रखना, उसको फ्रेंडली रखना, उसको हमेशा बांध कर नहीं रखना, हमेशा केज में नहीं रखना है, अच्छे से दूसरे एनिमल्स के साथ बिहेव करना सिखाना है और फैमिली मेम्बर्स के साथ, दोस्तों के साथ उसको रहना सिखाना है। इससे उसका एग्रेशन जो है कम होगा। इसके साथ साथ डॉग ट्रेनिंग भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जिस पर मेरे वीडियोज़ बने हुए हैं, आप जाके देख सकते हो। और डॉग की ट्रेनिंग की मैं एक अलग वीडियो ज़रूर बनाऊंगा। और डॉग ट्रेनिंग बहुत ही इंपॉर्टेंट होती है डॉग के एग्रेशन के लिए, क्योंकि अगर डॉग की एग्रेशन जो है बढ़ती है और आपको डॉग को ट्रेनिंग नहीं दी है तो भी आपको प्रॉब्लम हो सकती है। तो दोस्तों, अगली।